भोलेनाथ का प्रिय महीना सावन का महीना और अधिक मास विष्णु भगवान को समर्पित एक अगस्त mangalvar के दिन purnima पड़ रही है जो अधिक मास की है। इस दिन प्रीति योग और आयुष्मान योग दो दो शुभ योग पड़ रहे हैं और इसके साथ ही 19 साल के बाद आपको ऐसा संयोग मिला है जो कि अधिक मास जो बीच में दो महीनों के सावन के आया है उसकी purnima आपको मिल रही है। और ये बहुत ही दुर्लभ संयोग है और बहुत ही चमत्कारी दिन रहेगा ये दिन। और purnima जो है वो भोलेनाथ को समर्पित है, विष्णु भगवान को समर्पित है। भोलेनाथ को इसलिए क्योंकि उस दिन चंद्रमा अपने पूरे सोलह कलाओं के साथ उपस्थित रहते हैं और चंद्रमा जो है भोलेनाथ के मस्तक पर विराजमान है। और इसके साथ ही विष्णु भगवान की पूजा इसलिए होती है क्योंकि purnima जो है वो व्रत रखा जाता है सत्यनारायण भगवान का और उनकी कथा होती है, उनके आयोजन होते हैं। इसलिए भोलेनाथ और सत्यनारायण भगवान दोनों को समर्पित ये दिन इतना पवित्र है, इतना दुर्लभ है जो फिर कभी आपको ऐसा संयोग नहीं मिल सकता। तो इस दिन मैं निवेदन करूंगी उन माताओं से जिनके बच्चों के विवाह में देरी हो रही है, यानी कि बेटा और बेटी के विवाह में देरी हो रही है, नहीं बना, पीछे बहुत उपाय किए, कोई संयोग नहीं बना, बहुत सारे प्रयास किए, बहुत सारी कोशिशें की, लेकिन फिर भी बच्चों का विवाह योग नहीं बन पाया। ऐसे में तो अब की बार अब आपके बच्चों की मनोकामना तुरंत पूर्ण होगी, शीघ्र विवाह की। आपकी भी परेशानी दूर होगी, आपकी चिंता दूर होगी, क्योंकि सब जानते हैं कि बच्चों के विवाह में जब देरी हो रही हो तो बच्चों से पहले उनके माता-पिता को चिंता सबसे ज़्यादा होती है, क्योंकि बच्चों की उम्र निकलती है जब उनके आंखों के सामने विवाह की, तो वो कितने परेशान होते हैं ये वो ही जान सकते हैं जिनके बच्चों के विवाह में देरी हो रही हो। तो आपको करना क्या होगा उस दिन, कुछ नहीं करना, बस कोई सामग्री नहीं चाहिए आपको, सिर्फ और सिर्फ चाहिए आपको एक धागा सूती। और सूती धागा भी आपको मैं कह रही हूँ, मोली में सूती धागा ही होता है हमेशा। और मोली जो आपकी होती है लाल और पीले रंग की, वो सूती धागे में होती है। और अगर सफ़ेद धागा सूती आपके पास हो तो सबसे अच्छी बात है, वो ले लीजिएगा। सूत होता है कच्चा, बिल्कुल बाज़ार से पूजा की दुकानों से मिलता है, वो अगर ला के रखा हुआ हो आपके घर में, जैसे कि भोलेनाथ की जितनी भी पूजा होती है सफ़ेद सूती धागे से होती है। और अगर आप भोलेनाथ की पूजा लगातार करते आ रहे हैं जीवन में तो आपने ज़रूर ला के रखा होगा घर में सूती धागा सफ़ेद, वो ले सकते हैं। अगर वो उपलब्ध ना हो तो दूसरा धागा जो रंगीन होता है यानी कि मोली वाला होता है वो ले लीजिएगा। करना क्या है आपको, सबसे पहले तीन धागे इतने बड़े बड़े तोड़िएगा, उसमें से जो भी धागा आपके पास हो, मोली का हो चाहे दूसरा हो, जिसमें सात सात गांठ आ जाए वो धागा, वह एक धागा तोड़िएगा जिसमें इतना लंबा हो कि सात गांठ आ जाए। दूसरा धागा तोड़िएगा उसमें आ, सात गांठ आ जाए। उसके बाद से तीसरा धागा तोड़िएगा जिसमें सात गांठ आ जाए, इतना लंबा होना चाहिए धागा। यानी कि सात गांठ आने के बाद भी धागा लगभग आपके दो हाथ लंबा धागा रह जाना चाहिए, इतना लंबा धागा होना चाहिए। यानी कि आप अंगूठे से छोटी अंगुली तक का नाप करेंगे तो एक हाथ होता है और फिर दूसरा हाथ। इस तरह से इतना लंबा धागा होना चाहिए आपके पास। अब ये धागा लेकर आप सबसे पहले अपने पूजा घर में एक शुद्ध देसी घी का दीपक प्रज्वलित करें, यानी कि गोल बत्ती वाला दीपक प्रज्वलित करने के बाद ये तीनों धागे आपके पूजा घर में रख के सबसे पहले अपने, अगर आपके पितृदेव हैं तो उनको नमस्कार करके विनती प्रार्थना करें, अन्यथा पंचदेव जो होते हैं, गणपति बप्पा, माता रानी, विष्णु भगवान, ब्रह्मदेव और विष्णु भगवान, सूर्यनारायण भगवान और शंकर भगवान, पंचदेवों को नमस्कार करते हुए मनोकामना पूर्ति की प्रार्थना करें सबसे पहले कि मेरी मनोकामना पूर्ण हो और मेरे बच्चों के शीघ्र विवाह योग बने। ऐसा संकल्प बैठे बैठे मन ही मन हाथ जोड़कर तीनों धागे पूजा घर में रख के कर लें। विनती प्रार्थना करने के बाद तीनों धागे उठाकर पूरे घर में घूम जाएं, पूरे घर में हर कमरे में घूम जाएं, ताकि वहाँ पर जो भी ग्रह दोष हो, नेगेटिविटी हो, ऐसी ऊर्जाएं जो आपके घर में बाधाएं डाल रही हैं, जो काम नहीं होने देती हैं, मांगलिक कार्य घर में शुरू नहीं होने देती हैं, बच्चों के विवाह योग नहीं बनने देती हैं, वो सारी समाप्त हो जाएं और आप उन धागों को पूरे घर में घुमा के लाके अब आपको वापस पूजा घर में बैठना है। बैठने के बाद अगर तो देखिए, पूजा घर में बैठने के बाद आपको इस धागे में सफ़ेद चंदन लगा लेना है। हर गांठ पर सफ़ेद चंदन लगा लीजिए, और या सफ़ेद चंदन ना हो तो एक एक दूध का दूध, कच्चा दूध जो होता है उसका एक एक छींटा सभी गांठों पर लगा लीजिए तीनों धागों के। लगाने के बाद अब अगर तो भोलेनाथ आपके घर में है, शिवलिंग है, तब तो एक धागा तो सबसे पहले भोलेनाथ को लपेट दीजिए। और अगर भोलेनाथ ना हो, चित्र हो उनका, तो उनके चित्र के ऊपर जो कुंडी होती है उस कुंडी पर लपेट दीजिए। अब इस धागे को पूरा सावन का महीना यानी भोलेनाथ के चित्र पर लिपटा रहने दीजिए या शिवलिंग पर लिपटा रहने दीजिए धागे को। शिवलिंग है, शिवलिंग को आप रोज़ साफ सुथरा करते हैं तो चित्र के ऊपर कुंडी हो उस पर लपेट दीजिएगा भोलेनाथ के सामने। आप सावन का महीना पूरा रहने दीजिएगा, आपकी तुरंत मनोकामना पूर्ण होगी। लीजिए दूसरा धागा। दूसरा धागा लेकर आप अगर तो आपके घर में तुलसी है तो तुलसी के ऊपर बांध दीजिए। अगर आपके घर में केला है तो केले की टहनी पर बांध दीजिए, तुलसी की टहनी पर बांध दीजिए। पीपल नज़दीक में हो तो पीपल की टहनी पर बांध के आइए। और अगर बरगद का पेड़ हो नज़दीक में तो बरगद के पेड़ की टहनी पर बांध के आइए, क्योंकि एक तो पूर्णिमा, ऊपर से भोलेनाथ का आशीर्वाद, भगवान सत्यनारायण यानी कि विष्णु भगवान का आशीर्वाद, गुरु स्ट्रोंग होंगे। ये धागा इन यहाँ पर इनमें से किसी पर भी बांध दीजिएगा। तुलसी में बांधेंगे, केला में बांधेंगे, बरगद में बांधेंगे, पीपल में बांधेंगे, चारों जगह पर कहीं भी बांधेंगे आपका बच्चों का गुरु स्ट्रांग होगा जन्म कुंडली में। और इस धागे को वहाँ पर बांध के आ जाना है। और रही बात अब तीसरा धागा जो आपके पास है, इसको धागे को आपके घर की चौखट जो है उसमें बांध देना है। चौखट में जगह हो तो रख दीजिएगा, यूँ गुच्छा बना के थोड़ा सा लपेट के, और अगर बांधने की जगह हो तो बांध दीजिएगा। और ये बंधा रहेगा जब तक सावन का महीना पूरा चलता रहेगा। इसी सावन के दो महीनों में, यानी कि ये चतुर्मास चलेगा, इसमें टाइम ही नहीं लगेगा आपके। भोलेनाथ की ऐसी कृपा होगी, सत्यनारायण भगवान की ऐसी कृपा होगी कि बच्चों के तुरंत रिश्ते आना शुरू हो जाएंगे। आप जहाँ चाहते हैं, जैसा चाहते हैं, कई बार होता है ना कि हाँ, रिश्ते तो आते हैं कई बार, लेकिन हमारे हमारे मनपसंद नहीं होते, तो बात तो वही हो जाती है कि रिश्ता हो नहीं रहा है। तो रिश्ता भी वही आएगा अब की बार आपको ये करते ही उपाय, जिस जो आपको पसंद होगा, आपका मन चाहा होगा, आपके मन को भी तुरंत जच जाएगा ये रिश्ता। इतना उपाय आप छोटा सा ये धागे वाला ये उपाय सूती धागे का कर दीजिए, साथ साथ गांठ लगानी है आपको। और आपके पास दूध हो तो दूध उस पर छींटा लगा देना, नहीं तो सफ़ेद चंदन लगा देना। इस उपाय को बच्चे कर सकते हैं, लेकिन मैं माँ को कहूँगी ज़रूर और ज़रूर कर ले। और अगर माँ किसी कारण से ना कर पाए तो कोई बात नहीं, फिर बच्चे कर सकते हैं इस उपाय को। करते ही तुरंत हमारे बच्चों के शीघ्र विवाह योग बनेंगे। इसी साल 2023 में विवाह बंधन में बंधेंगे। वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। चैनल पर पहली बार आए सब्सक्राइब जरूर करें। कमेंट बॉक्स में जय भोलेनाथ अवश्य लिखें, जय विष्णुदेव लिखें। शीघ्र मनोकामना पूर्ण होगी। Thanks for watching.